नमस्कार मित्रों, विश्व संवाद एजुकेशन फाउंडेशन और National Institute of Mass Communication and Journalism की ओर से मैं कौशल उपाध्याय Acchhi Khabar के इस अंक में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। सबसे पहले शुरू करते हैं राम मंदिर निर्माण से जुड़ी खबरों से। राम मंदिर निर्माण का लक्ष्य लेकर श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट 10 करोड़ लोगों तक पहुँचने का ताना बाना बुन रहा है। इसके लिए दर्शनार्थियों को एक पत्रक भेंट किया जाएगा, जिसमें ट्रस्ट का खाता नंबर और बैंक की अन्य माहिती शामिल होंगे। साथ में यह भी बताया गया है कि राम मंदिर निर्माण के हेतु दिया गया दान कर मुक्त होगा। ट्रस्ट फिलहाल पत्रिका वितरण की योजना को लेकर गोपनीयता बनाए हुए है, लेकिन सूत्रों के अनुसार विश्व हिंदू परिषद के कुछ वरिष्ठ लोगों को यह जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। उनकी निगरानी में यह पत्रिका विशाल जनसमुदाय तक पहुंचाई जाएगी। साथ में आपको बता दूं कि ट्रस्ट का खाता खुलने के बाद चार माह में ही बिना किसी आह्वान के खाते में 50 करोड़ की राशि जमा हो चुकी है। साथ में ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने बताया है कि इस माह राम मंदिर का निर्माण कार्य शुरू हो जाएगा। फिलहाल एलएनटी के इंजीनियर नींव की डिजाइन फाइनल करने में जुटे हैं। आने वाले 10 दिनों में यहाँ पत्थर आना शुरू हो जाएगा और कुल मिलाकर 4 लाख घन फीट पत्थर खपत होंगे। तो साथ साथ एक खबर आ रही है कि राम मंदिर के लिए 2100 किलो का एक घंट का ऑर्डर जलेसर की फार्म सावित्री ट्रेडर्स को मिला है। छह फुट ऊंचे और पाँच फुट चौड़े इस अष्ट धातु से बने विशिष्ट घंट को बनाने के हेतु हिंदू एवं मुस्लिम कारीगरों ने साथ में मिलकर काम किया है और यह घंट भारत का सबसे बड़ा घंट होगा। निर्मोही अखाड़े ने इस घंट को बनाने का काम सौंपा था। अयोध्या से रुख करते हैं लद्दाख की ओर। खबर मिल रही है कि भारतीय सेना ने लद्दाख में लेसर गाइडेड बम और एंटी टैंक मिसाइल से लेस इजरायली ड्रोन को तैनात करने का निर्णय लिया है। इसके लिए सेना की ओर से एक प्रपोजल बनाकर भेजा गया है। दरअसल सेना ने चीता नामक लंबे अरसे से निलंबित प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया है, जिसमें 3500 करोड़ के खर्च से सेना को हेरॉन ड्रोन से अपग्रेड किया जाएगा। इस मामले पर डिफेंस सेक्रेटरी अजय कुमार समेत हाई लेवल डिफेंस मिनिस्ट्री चर्चा विचार कर रही है। अगली खबर की ओर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कृषि सेक्टर की। केंद्र सरकार ने करीब 1300 करोड़ रुपयों की कृषि संबंधी बुनियादी ढांचा परियोजनाओं को हरी झंडी दे दी है, जिन्हें 2000 से ज़्यादा प्राथमिक कृषि सहकारी समितियों के माध्यम से लागू किया जाएगा। साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम किसान योजना की छठी किश्त जारी कर दी है, जिसमें 9 करोड़ किसानों को 2000 की किस्त मिलेगी, जिसकी कुल राशि 17,000 करोड़ होती है। सरकार का मानना है इस योजनाओं से छोटे और मध्यम किसानों को फायदा हो सकता है। खेतीबाड़ी की बात निकली है तो आइए बात करते हैं भारत के कुश्तीबाज संग्राम सिंह की। संग्राम हरियाणा के रोहतक के पास रहते हैं और पिछले महीने वह खेती बाड़ी से जुड़े हैं। उनका कहना है कि वह इस प्रवृत्ति को पसंद करते हैं और उनसे, उनके मुताबिक ज़मीन से जुड़ने से बेहतर और कुछ नहीं है। साथ साथ वह दिन में एक बार विविध कुश्ती अखाड़ों की भी मुलाकात लेते हैं। मोटिवेशनल स्पीकर और एक रेसलर ऐसे संग्राम अपने गाँव की ज़िंदगी पर एक वीडियो बना रहे हैं और 15 अगस्त को वो जारी करेंगे। खेतीबाड़ी के बाद बात करते हैं लोगों के खान पान की। लॉकडाउन के दौरान लोगों के खान पान में जो तरीका बदलाव आया है, उसको उजागर करते हुए कुछ आंकड़े सामने आए हैं। अप्रैल से लेकर जुलाई तक के तिमाही में लोगों ने पास्ता और नूडल्स जैसी चीज़ों का उपयोग अत्यंत बढ़ा दिया है। पास्ता का उपयोग 2200 टन से साढ़े तीन गुना बढ़कर छिहत्तर हज़ार टन हो गया है, जबकि नूडल्स की खपत 27 फीसदी बढ़कर चौहत्तर हज़ार टन पहुँच गई है, जबकि बिस्कुट और नमकीन की मांग में बावन से बत्तीस फीसदी की बढ़ोतरी देखी गई है। खाने की बात निकली है तो आपको बता दूँ कि राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ की ओर से खबर आ रही है कि उन्होंने प्राकृतिक गोंद से तैयार पानी में घुलने वाले प्लास्टिक के बाद अब डिस्पोजेबल कटलरी बनाई है। आइसक्रीम के सॉफ्टी कॉर्न की तरह भोजन के बाद अब थाली, चम्मच, कटोरी और ग्लास को खाया जा सकता है। वनस्पति से बने बर्तन एनर्जी बूस्टअप का भी काम करेंगे और इम्यूनिटी भी बढ़ाएँगे। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एक अनोखी खबर। गुजरात के मोरबी में प्राइवेट स्कूल के संचालक ने लॉकडाउन के दौरान अपनी स्कूल के शिक्षकों को आर्थिक मदद करने हेतु जन्माष्टमी के त्योहारों में अपनी स्कूल का कुछ हिस्सा मिठाई और नमकीन बनाकर बिक्री करने हेतु इस्तेमाल के लिए दिया है। दरअसल बात ऐसी है कि लॉकडाउन के चलते अनेक परिवारों को आर्थिक मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। इसके चलते मोरबी के ओम शांति स्कूल के शिक्षक और उनके परिवारों को भी आर्थिक कमजोरियाँ सामने आ रही थी। इस सब के लिए सबने मिलकर नमकीन का व्यापार त्योहारों के दौरान करना चाहा तो स्कूल संचालक ने मदद के लिए उनको स्कूल का कुछ हिस्सा सामने से इस्तेमाल करने हेतु दिया है। चलिए, ज्ञान के साथ साथ स्वाद भी बांट रहे इन शिक्षकों को शुभेच्छा देते हुए आगे बढ़ते हैं अंतर्राष्ट्रीय खबरों की ओर। एक बहुत ही Acchhi Khabar आ रही है कि पिछले 100 दिनों से न्यूजीलैंड में कोविड का एक भी नया केस सामने नहीं आया है और इस तरह न्यूजीलैंड पूरी दुनिया के सामने एक मिसाल बन के उभर आया है। दरअसल पहले 100 केस आने के बाद ही मार्च में यहाँ पर एकदम सख्त लॉकडाउन लागू कर दिया गया था। 50 लाख की आबादी के इस देश के यूनिवर्सिटी ऑफ ओटागो के महामारी विशेषज्ञ प्रोफेसर माइकल बेकर बताते हैं कि अच्छे विज्ञान और बेहतरीन राजनीतिक नेतृत्व का यह कमाल है। चलिए हम भी इनसे कुछ सीखें और कोरोना के साथ लड़ने के लिए व्यक्तिगत रूप से किए जाने वाले सभी प्रतिरोधों का चुस्ती से अमल करके भारत को भी कोरोना मुक्त बनाएं।
मनोरंजन जगत की बात करें तो बॉलीवुड के जाने माने कोरियोग्राफर बॉस्को लेस्ली मार्टिस पिछले कई सालों से अपनी डांस फिल्म डायरेक्ट करने का सपना देख रहे थे। अब आखिरकार उनका यह सपना पूरा होने जा रहा है। बॉस्को जी स्टूडियो के साथ मिलकर अपनी पहली फिल्म रॉकेट गैंग लेकर आ रहे हैं। आदित्य सिंह और निकिता दत्ता स्टारर यह फिल्म भारत की सबसे पहली डांस हॉरर कॉमेडी फिल्म होगी। यही नहीं, सबसे खास बात यह है कि जंगल बुक और लायन किंग जैसी हॉलीवुड फिल्मों में आने वाली रियल टाइम वर्चुअल रियलिटी तकनीक से इस फिल्म को बनाया जाएगा। इस फिल्म को अगले साल गर्मियों में रिलीज करने की योजना है। खेल जगत की खबरों की ओर आगे बढ़ते हैं। खबर मिल रही है कि कुल 23 बार ग्रैंड स्लैम चैंपियन रह चुकी सेरेना विलियम्स छह महीने के ब्रेक के बाद टॉप सीड ओपन के जरिए वापसी कर सकती है। यह सुपरस्टार महामारी के दौरान कोई ढिलाई नहीं बरत रही है और फिलहाल हेल्थ ही उनकी सबसे बड़ी प्रायोरिटी है। उन्होंने यह खुलासा किया है कि महामारी के मद्देनज़र वह एक साथ 50 मास्क साथ लेकर चलती है। तो फुटबॉल जगत से खबर मिल रही है कि स्पेनिश फुटबॉल क्लब बार्सिलोना ने चैंपियंस लीग में नेपोली को तीन एक से हराया है। इसके साथ बार्सिलोना ने चार दो के कुल स्कोर के साथ टूर्नामेंट में क्वार्टर फाइनल में जगह बना ली है। पांच बार चैंपियन रहने वाले बार्सिलोना ने इस बार भी कप पर अपना दावा पेश किया है। तो इस तरफ भारत की सुप्रसिद्ध बैडमिंटन खिलाड़ी साइना नेहवाल ने भी फिर से ट्रेनिंग शुरू करने का ऐलान कर दिया है। दुनिया की पूर्व नंबर एक खिलाड़ी साइना नेहवाल तेलंगाना में अपने खिलाड़ी पति पारुपल्ली कश्यप और खिलाड़ी गुरुसाई दत्त के साथ गोपीनाथ अकादमी के समीप अलग केंद्र में ट्रेनिंग शुरू करने वाले हैं। चलिए साइना को आने वाली प्रतियोगिता में विजयी भव ऐसी शुभकामना देते हुए आज की Acchhi Khabar का अंक हम यहीं समाप्त करते हैं। आने वाले अंक में हमारे छात्रों के साथ आपके साथ हम फिर से जुड़ेंगे। तब तक घर में रहें, स्वस्थ रहें। नमस्कार।